अच्छा ये तो ब्राह्मण समाज के वोटरों को राजन तिवारी ने शिफ्ट कर लिया जदयू के पार्लियामेंट।
सिर्फ ब्राह्मण समाज के वोटों को नहीं, सवर्ण वोटों को, और not only in Valmiki Nagar but also in Bettiah.
सवर्ण वोटरों Satish Chandra Dubey की नाराज़गी थी जदयू के कैंडिडेट के साथ साथ लेकिन राजन तिवारी ने उस नाराज़गी को पाटा।
पाटा।
ये मान लिया जाए कि इसमें निर्णायक भूमिका में राजन तिवारी थे।
हाँ, निर्णायक भूमिका में राजन तिवारी रहे और राजन तिवारी ने एकदम साम दाम दंड भेद सारी नीतियों को अपनाते हुए अच्छा काम किया।
छठे चरण का चुनाव संपन्न हो गया है। मैं पुरुषोत्तम Final Post की तरफ़ से आपको एक बड़ा अपडेट देने जा रहा हूं अपने editor in chief Gyaneshwar Gautam ji के साथ। स्वागत है सर आपका।
धन्यवाद।
क्या स्थिति है वाल्मीकि नगर की?
देखिए, वाल्मीकि नगर का जो सीट है वो सीट शुरुआती दिनों में जिस समय दीपक यादव को टिकट दिया गया और दीपक यादव की जो स्थिति थी आ, उस समय देख के ये लगता था कि सीट ये थोड़ा गड़बड़ हो सकता है, लेकिन धीरे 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 जब आ, चुनाव जो जो नज़दीक आता गया त्यों त्यों, जैसे शुरू में चूंकि वो ब्राह्मण बहुल इलाका है तो ब्राह्मणों को टिकट नहीं दे के वहाँ यादव को टिकट दिया गया महागठबंधन की तरफ से। बेसिकली टिकट दिया नहीं गया, टिकट बेचा गया था और ये सत्ता के गलियारे में इस बात की बड़ी चर्चा थी।
बेचा गया।
चूंकि दीपक यादव जो कोरोना काल के पहले से तैयारी कर रहे थे भारतीय जनता पार्टी की ओर से, वो भारतीय जनता पार्टी प्रदेश कार्यकारिणी के सदस्य मेंबर भी थे और भारतीय जनता पार्टी में अच्छी पकड़ रखते थे, लेकिन चूंकि ये सीट गठबंधन में चला गया जनता दल यूनाइटेड को, तो इस वजह से उन्होंने राष्ट्रीय जनता दल का दामन थाम लिया और महागठबंधन की तरफ से उम्मीदवार हो गए।
मेंबर भी थे। दामन थाम लिया। जी बिल्कुल।
<clears throat> मुझे लगता है कि करीब पांच बार हमारी यात्रा वाल्मीकि नगर में हुई।
हम्म
वाल्मीकि नगर में जो सवर्ण मतदाता हैं, खास करके जो ब्राह्मण मतदाता हैं, ब्राह्मण मतदाता की गोलबंदी जिसके साथ रहेगी चुनाव वही जीतेगा।
किसके साथ है ब्राह्मण मतदाता?
तो ब्राह्मण मतदाता जो है, ब्राह्मण मतदाता शुरू में थोड़ा कंफ्यूज था, क्योंकि प्रवेश मिश्रा और एक आध और भी लोग थे। हाँ, प्रवेश मिश्रा वही व्यक्ति हैं जो पिछली बार महज अट्ठारह हजार वोट से हार गए हार गए थे।
वोट से हारे थे।
प्रवेश मिश्रा भी इंडिपेंडेंट उम्मीदवार थे वहाँ से। तो आपको बताएं कि वहाँ बड़ी अच्छी भूमिका रही, मुझे जो दिखी वो रही राजन तिवारी की।
अच्छा।
राजन तिवारी ने, मैंने देखा राजन तिवारी को, राजन तिवारी की लगातार पदयात्राएं हो रही थी और मुझे लगता है कि कोई भी जगह ऐसा नहीं था।
मतलब ये आप बता रहे हैं कि वो जो सीट है वाल्मीकि नगर का वो जदयू के खाते में सुरक्षित सीट है।
जदयू के खाते में इस इलाके का सबसे सुरक्षित सीट, और मुझे लगता है कि बाकी जगहों पे जीत हार का मार्जिन भले पचास हजार लाख वोट से हो, वहाँ का जो जीत का मार्जिन है यहाँ के जीत के मार्जिन से ज़्यादा होगा।
अच्छा।
तो मैं वही बता रहा था कि देखिए नर नरकटिया नरकटियागंज हो, लौरिया हो, नौतन हो, सुगौली हो, रामगढ़वा हो, नरकटिया हो, तो ये सब जो इलाका है, इन इलाकों में ये पूर्वी और पश्चिमी चंपारण दोनों की बात मैं कर रहा हूँ कि राजन तिवारी का लगातार कि उनकी पदयात्रा होती रही, प्रभावशाली नाम है और गोविंदगंज से विधायक भी रहे हैं।
हम्म, राजन तिवारी।
तो राजन तिवारी का एक अच्छा खासा प्रभाव ब्राह्मण समुदाय के बीच में देखा जाता है। तो प्रवेश मिश्रा जो वोट का काउंटर कर रहे थे उस काउंटर को रोका राजन तिवारी ने और अगर Sunil Kumar वहां से सांसद बनते हैं तो इसमें राजन तिवारी की बड़ी भूमिका होगी। दूसरी एक बात और भी, वहाँ के जो भारतीय जनता पार्टी के सांसद हैं, राज्यसभा सांसद हैं, राज्यसभा सांसद और Sunil Kumar के बीच में छत्तीस का आंकड़ा चलता है।
सतीश चंद्र दुबे।
सतीश चंद्र दुबे, सतीश चंद्र दुबे और Sunil Kumar के बीच में छत्तीस का आंकड़ा चलता है।
अच्छा।
तो वो भी Sunil Kumar को डिस्टर्ब कर रहा था, लेकिन राजन तिवारी ने जब घूमना शुरू किया तो वो जो मैंने पार्ट जो दिख रहा था वो पार्ट को भी पार्ट दिया गया पूरे तरीके से, है ना।
अच्छा। अच्छा।
तो इसमें राजन तिवारी का कंट्रीब्यूशन है। और सवर्ण मतदाता
मतलब शुरुआती दिनों में जिस तरह से वाल्मीकि नगर सीट असुरक्षित सीट माना जाता था कि दीपक यादव जब से आरजेडी ज्वाइन कर ले तो माना जाता था कि यहाँ से वो निकल जाएंगे, लेकिन राजन तिवारी ने वहाँ का माहौल चेंज कर दिया।
राजन तिवारी ने वहां का माहौल चेंज किया है ना। देखिए दीपक यादव के साथ क्या है कि राजनीति में अगर धनबल आपके साथ नहीं है वैसी स्थिति में आप राजनीति नहीं कर पाएंगे।
हम्म। नहीं कर पाएंगे।
और धनबल में दीपक यादव के सामने Sunil Kumar की कोई औकात नहीं है।
हम्म। चीनी मिल के एमडी है।
अब जिस जिस आदमी, हाँ, राजन तिवारी ने ही आरोप एक बार लगाया था कि बारह करोड़ रुपए में उन्होंने टिकट खरीदा, एक चीनी मिल के एमडी हैं और भी उनके कई तरह के कारोबार हैं जो उनके आ, जो प्रोफाइल, हाँ, रियल एस्टेट और कई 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 ऐसे फील्ड हैं जिस फील्ड में उनका इन्वेस्टमेंट है।
रियल एस्टेट और शेयर मार्केट से जुड़ा हुआ। हाँ।
तो दीपक यादव के सामने अगर Sunil Kumar चुनाव जीत रहे हैं तो इसको आप जनता का मैसिव समर्थन मानिए, है ना।
हम्म।
तो ये एक एक्सपेरिमेंट किया तेजस्वी यादव ने, इसको दीपक यादव को टिकट देके, लेकिन वो एक्सपेरिमेंट जो है उनका वो सफल नहीं होता दिख पा रहा है, है ना।
हम्म। सफल नहीं हो पाए। नहीं। अच्छा।
आगे तो अब चार तारीख को डिक्लेयर होगा रिजल्ट, लेकिन हमको ये प्रतीत होता है कि वाल्मीकि नगर का जो सीट है वो सीट कंफर्टेबल सीट है और उस सीट पर विजय निश्चित है और इसमें राजन तिवारी की बड़ी भूमिका है।
अच्छा, ये तो ब्राह्मण समाज के वोटरों को राजन तिवारी ने शिफ्ट कर लिया जदयू के पार्लियामेंट।
सिर्फ ब्राह्मण समाज के वोटों को नहीं, सवर्ण वोटों को, और not only in Valmiki Nagar but also in Bettiah, West Champaran.
अच्छा, हाँ, सवर्ण वोटरों को भी। अच्छा।
West Champaran में भी कई जगहों पे उनकी पदयात्राएं हुई, लगातार उन्होंने संजय जायसवाल के लिए काम किया।
हम्म। अच्छा।
वाल्मीकि नगर में तो उन्होंने मुख्यमंत्री के साथ मंच भी शेयर किया, है ना।
अच्छा।
तो ये तमाम तरह की चीज़ें आई सामने। और सवर्ण मतदाता, मैं सिर्फ ब्राह्मण की बात नहीं करूंगा, ब्राह्मणों में तो उनका वर्चस्व था ही, सवर्ण मतदाताओं का झुकाव जो है वो उन्होंने क्रिएट करवाया, जो एक अच्छी पहल थी और इससे फायदा जनता दल यूनाइटेड के उम्मीदवार को हुआ।
जनता दल यूनाइटेड को हो रहा है। दूसरी तरफ हम बात कर लेते हैं कि स्वर्ण मतदाता के साथ साथ जो वहाँ और भी लोकल वोटर हैं, जो वाल्मीकि नगर क्षेत्र के जो वोटर हैं, उनका रुझान किधर था? जो वाल्मीकि नगर के लोकल हैं उनका रुझान किधर था?
देखिए वाल्मीकि नगर के जो लोकल हैं, लोकल किसी का रुझान आप नहीं पता कर सकते हैं, सीधे सीधे कास्ट लाइन पे चीज़ें चली जाती हैं। और हमने तो
जो जैसे थरवट जाति के लोग हैं उनके बारे में बताइए आप।
देखिए थारू जाति के जो वोट थे उस वोट में इस बार थोड़ा डिवीजन हमको दिखा।
अच्छा।
कारण उसका ये था कि थरुहट जाति के जो लोग हैं उनके बीच में पैसे का बोलबाल इस बार इस बार था।
हम्म। अच्छा।
बावजूद इसके थरुहट जो है इलाके, थरुहट का जो इलाका है वो नीतीश कुमार का स्टाम्प्ड वोटर माना जाता वोटर माना जाता है।
हाँ स्टाम्प वोटर माना जाता हाँ इसीलिए मैं आपसे पूछ रहा था।
तो उसमें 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 थोड़ी टूट की संभावना दिख रही थी, हालांकि मुझे लगता नहीं है कि बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा पाए हैं।
तो सतीश चंद्र दुबे की नाराजगी थी जदयू के कैंडिडेट के साथ साथ, लेकिन राजन तिवारी ने उस नाराजगी को पाटा।
पाटा, हाँ, नाराजगी को पाटा और आ, मत जो था उस मत को Sunil Kumar के खाते में ले आए।
अच्छा, एक चीज आप मानते हैं कि राजन तिवारी अगर वहां से महागठबंधन से उम्मीदवार होते या एनडीए के उम्मीदवार होते तो कैसी स्थिति होती?
बहुत कंफर्टेबल, बहुत कंफर्टेबल,
बहुत कंफर्टेबल, मतलब अभी जिस तरह से वहां से फीडबैक निकल करके आ रहा है कि कंफर्ट, इससे भी ज्यादा कंफर्टेबल स्थिति, मतलब लीड कर जाते, जीत जाते हैं।
इससे ज़्यादा कंफर्टेबल स्थिति होती। लीड कर जाते, जीत जाते और कोई लड़ाई वहाँ दिखती ही नहीं, कोई लड़ाई वहाँ होती ही नहीं।
अच्छा, अभी जो जदयू के कैंडिडेट हैं उनके जीतने का मार्जिन कितना हो सकता है?
दो लाख से ज़्यादा।
दो लाख से ज़्यादा वोट से। तो दीपक यादव बड़ी ताम झाम के साथ तेजस्वी यादव को ज्वाइन किए हैं और बहुत ज़्यादा रैली वाली, उसका कोई इफेक्ट नहीं दिख रहा है।
देखिए, इफेक्ट दिखा, मुस्लिम मतदाताओं में इफेक्ट दिखा, ये यादव मतदाताओं में इफेक्ट दिखा, पूरे जगह पे, हर जगह पे इफेक्ट नहीं दिखा।
हम्म हम्म ज़्यादा मतलब पूरे जगह पे इफेक्ट नहीं दिया।
हाँ, पूरे जगह पे इफेक्ट नहीं दिखा।
तो ये मान लिया जाए कि इसमें निर्णायक भूमिका में राजन तिवारी थे।
हाँ, निर्णायक भूमिका में राजन तिवारी रहे और राजन तिवारी ने एकदम साम दाम दंड भेद सारी नीतियों को अपनाते हुए अच्छा काम किया।
एक इंटरव्यू उनका चला था तो वो चाहते नहीं थे कि दीपक यादव को वहां से चुनाव जीतने दे, इसीलिए मुझे लगता है कि राजन तिवारी ने पर्सनल इंटरेस्ट भी
देखिए, वो क्या परिस्थिति थी, पर्सनल इंटरेस्ट क्या था ये मैं नहीं जानता, लेकिन जो स्थिति हम लोगों को दिखी Sunil Kumar की जीत में राजन तिवारी की अच्छी अहम भूमिका है।
अहम भूमिका, अहम बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो आपने देखा कि किस तरह से हमारे एडिटर इन चीफ ने बताया कि वाल्मीकि नगर लोकसभा सीट से जदयू के जो कैंडिडेट हैं वो लीड करने जा रहे हैं और वोट का भी मार्जिन अभी तक जितने भी सीट हैं उसमें से कहीं ज़्यादा है, यानी दो लाख से ऊपर वोट का मार्जिन ये बता रहे हैं। हालांकि चार तारीख को रिजल्ट आना है, बाकी क्या कुछ होता है इस पर हम फिर से आपको अपडेट देंगे, अपडेट देंगे। तो बने रहिए आप हमारे साथ, देखते रहिए Final Post. बहुत बहुत धन्यवाद।